तो देखो बच्चों, फिर से एनसीईआरटी लेकर एक्सरसाइज 6.3 के आगे के सवाल आज हम लोग करेंगे। तो एनसीईआरटी बनाना बहुत जरूरी होता है क्योंकि बोर्ड में सवाल डायरेक्टली पूछे जाते हैं, इसलिए ध्यान से समझो, कॉन्सेप्ट भी सीखो। तो ध्यान दो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 14 एक्सरसाइज 6.3 हम करा रहे थे। Y बराबर x के पावर 4, 6x का cube, 13x square minus 10x plus 5। Question क्या है? Find equation of tangent and normal at 0, 5। मतलब यह एक कर्व है, उस कर्व पर एक पॉइंट है 0, 5, उस पे एक टेंजेंट खींचो और एक नॉर्मल खींचो। तो देखो बच्चों, कोई भी स्ट्रेट लाइन जिसका इक्वेशन हम निकालने जा रहे हैं, अगर उसका स्लोप, लाइन का स्लोप अगर m है और उस लाइन पर एक पॉइंट दिया है x1, y1, तो इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन होता है, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन होता है बच्चों y minus y1 mx minus x1। इसे हम लोग वन पॉइंट फॉर्म इक्वेशन कहते हैं। और यह क्वेश्चन में स्लोप अगर पता है, पॉइंट पता है तो बन जाएगा। तो पॉइंट तो ऑलरेडी पता है 0, 5, तो हमें स्लोप निकालना है टेंजेंट का। टेंजेंट का स्लोप निकालने के लिए हम dy by dx करते हैं। 4x का क्यूब 18x square 26x minus 10। तो slope of tangent at 0, 5 is x के जगह 0 पुट कर दोगे तो -10 आ जाएगा। स्लोप ऑफ नॉर्मल जो होगा at 0, 5 -1 by slope of tangent होगा। स्लोप ऑफ टेंजेंट तो -1 बाई -10 मतलब 1/10 आ गया। देखो बच्चों, नॉर्मल जो होता है उसका स्लोप और टेंजेंट का स्लोप एक दूसरा के परपेंडिकुलर होने के कारण -1 प्रोडक्ट करके आता है। तो नॉर्मल का जो स्लोप होता है वह -1 बाई slope of tangent आता है। तो equation of tangent is y minus y1 m x minus x1। Clear है बच्चों? तो y minus y1 के जगह तो 5 है, m के जगह है -10 x minus 0, इसे सजा देना बन जाएगा। इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकालना होगा तो कोई भी नॉर्मल या टेंजेंट स्ट्रेट लाइन है और उसका इक्वेशन बच्चों सीधे 1 पॉइंट फॉर्म होता है, 5 m के जगह 1/10 x minus 0, सजा दोगे बन जाएगा। तो टेंजेंट का इक्वेशन या नॉर्मल का इक्वेशन निकालना होगा तो पहले स्लोप निकालना होगा। टेंजेंट का स्लोप निकालने के लिए dy by dx करते हैं और टेंजेंट का स्लोप निकल जाएगा तो -1 by slope of tangent करोगे तो स्लोप ऑफ नॉर्मल निकल जाएगा। स्लोप अगर पता है, पॉइंट अगर क्वेश्चन में दिया गया है तो पॉइंट से पॉइंट अगर दिया है तो 1 पॉइंट फॉर्म में टेंजेंट का या नॉर्मल का इक्वेशन का फॉर्मूला होता है, पुट कर देंगे बच्चों बन जाएगा। इस क्वेश्चन को नोट कर लोगे। आगे बढ़ रहे हैं, स्क्रीनशॉट लेना, नोट कर लेना। आगे बढ़ रहे हैं बच्चों, ध्यान से सब कुछ सीखोगे तो ही आगे बढ़ सकते हो, इसलिए मेहनत बहुत जरूरी होता है। ध्यान से मेहनत करके तुम अचीव करने का सोचो कोई चीज। अब हम लोग इसमें आगे बढ़ते हैं बच्चों। इसी में 14 का ही 5 क्वेश्चन है। x बराबर दिया है cos t, y बराबर दिया है sin t, t बराबर पाई बाई 4 पर टेंजेंट निकालना है। तो सबसे पहले dx by dt करो तो cos t का हो गया minus sin t, dy by dt करो sin t का डिफरेंशिएशन t के रिस्पेक्ट में cos t हो गया। dy by dx करोगे तो dy by dt divided by dx by dt करोगे तो cos t है यहाँ पे माइनस sin t है, तो माइनस cot t, t के जगह पे क्या रखना है बच्चों तो पाई बाई 4। तो slope of tangent at t बराबर pi by 4 is minus cot pi by 4, यानी m के जगह पे -1 आ गया। पॉइंट मेरा क्या हुआ, x y, t के जगह पाई बाई 4 रखोगे, t बराबर पाई बाई 4 पे ना पॉइंट देखना है, तो cos pi by 4 x है और y है sin pi by 4, मतलब 1/√2, 1/√2। तो पॉइंट पता है, स्लोप पता है, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट होगा बच्चों y minus y1 m x minus x1, y1 के जगह 1/√2 minus 1 x minus 1/√2। आगे बढ़ा लोगे बन जाएगा। नॉर्मल सा सवाल है कि अगर इस तरह का क्वेश्चन होगा तो हम कैसे बनाएंगे। देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर 15 ध्यान देना, y बराबर दिया गया है x square minus 2x plus 7। तो अगर हम dy by dx इसका निकालेंगे ना तो 2x minus 2 आएगा, ठीक। तो slope of tangent any point पर, slope of tangent किसी भी पॉइंट पर आ गया 2x minus 2, माने x के हिसाब से टेंजेंट का स्लोप बदलते रहेगा, अलग अलग x भरते जाएंगे तो अलग अलग x के पॉइंट पर अलग अलग टेंजेंट का स्लोप मिलते जाएगा। टेंजेंट जो है is parallel to 2x minus y plus 9 बराबर 0 दिया है, मतलब जो मेरा टेंजेंट है वह इस लाइन के पैरेलल है, तो यह लाइन एक्चुअली y बराबर 2x plus 9 है। ध्यान दो y बराबर क्या है 2x plus 9। अगर इस लाइन को हम स्ट्रेट लाइन के एक्चुअल इक्वेशन से कंपेयर करते हैं mx plus c से, तो m बराबर आ गया 2, y y के साथ x x के साथ c की जगह 9, m के जगह 2। तो गिवन slope of tangent बराबर होगा slope ऑफ गिवन लाइन। क्यों बराबर कर दिए बच्चों? क्योंकि पैरेलल अगर है तो टेंजेंट का slope और slope of given line बराबर होगा। दो पैरेलल लाइन का स्लोप बराबर होता है। तो टेंजेंट का स्लोप है 2x minus 2 और लाइन का स्लोप है 2, इधर से 4, x की जगह 2 आ जाएगा बच्चों। x2 अगर आ गया तो 2 पुट कर देंगे तो y बराबर आ जाएगा 2 square minus 2 into 2 plus 7, मतलब 7 आ गया सोल्व होके। तो पॉइंट मेरा आ गया 2, 7। तो पॉइंट हमें पता चल गया और हमें स्लोप भी पता है 2। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट जो हमें निकालना था y minus y1 m x minus x1, y1 के जगह 7 है, m के जगह 2 है, x minus 2। इस तरह हम लोग टेंजेंट का इक्वेशन निकाल लेंगे। इसे बच्चों एक स्क्रीनशॉट लेकर निकाल लोगे तुम लोग, ठीक है। इसे मिटाते हैं, इधर इधर नोट कर लिए होगे, इसे मिटाते, कॉपी किताब लेकर बैठा करो, सब क्वेश्चन देखा करो, मेहनत किया करो। अगर हम इसी क्वेश्चन में 15 का ही एक और पार्ट दिया है कि टेंजेंट जो है उसी में एक और पार्ट दिया है, tangent is perpendicular to line 5y minus 15x बराबर 13। तो दिया हुआ जो लाइन है वह एक्चुअली है क्या, तो 5y है 15x plus 13, तो भाई 5 से डिवाइड करो तो 3x plus 13 by 5। ठीक है बच्चों, तो स्लोप ऑफ गिवन लाइन क्या हुआ, गिवन लाइन का स्लोप क्या हुआ बच्चों, तो 3 हुआ। अब यहां कॉन्सेप्ट है कि टेंजेंट जो है is perpendicular to given line, tangent दिए हुए लाइन के परपेंडिकुलर है, इसलिए slope of tangent into slope of given line -1 होगा। दो परपेंडिकुलर लाइन के लिए कंडीशन होता है कि स्लोप का मल्टीप्लाई -1 कर दो। तो हम लोग लिखेंगे टेंजेंट का स्लोप निकाल कर बैठा है बच्चों 2x minus 2 और यहां आ गया 3 माइनस 1, तो -1/3 प्लस 2 -1 प्लस 6/3 5/3, x बराबर आ गया 5/6। x निकाल लिए, x अगर निकाल लेंगे बच्चों, x अगर निकाल लेंगे तो y भी इसमें पुट करके निकाल लेंगे, पॉइंट निकल जाएगा, y भी निकाल लेना, पॉइंट अगर निकल गया तो y फिर से इक्वेशन ऑफ लाइन हो जाएगा y minus y1 m x minus x1। यहां m के जगह पे 3 नहीं पुट करना है क्योंकि 3 स्लोप तो दिए हुए लाइन का है, टेंजेंट का स्लोप तो -1/3 है। यहां से ध्यान दोगे तो स्लोप ऑफ टेंजेंट जो है वह -1/3 है, क्योंकि दिया हुआ लाइन टेंजेंट के परपेंडिकुलर दिया हुआ है बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर 15 एक कर्व दिया था, उस कर्व पे के किसी पॉइंट पर टेंजेंट खींचना था और टेंजेंट एक दिए हुए लाइन के पैरेलल था, तो स्लोप ऑफ टेंजेंट दिया हुआ लाइन का टेंजेंट का स्लोप बराबर करके एक्स वाई निकाल के बना लिए। परपेंडिकुलर दिया था तो स्लोप का प्रोडक्ट -1 करके बना लिए। यह एक अच्छा सवाल है, इसको इस सब क्वेश्चन बोर्ड में पूछे जाते हैं, लेकिन कुछ ज्यादा टफ सवाल नहीं है। इसको बच्चों स्क्रीनशॉट लेके वीडियो जो रोक के नोट कर लोगे, नहीं तो खुद बनाने के बाद भी मिला सकते हो। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 14 में दो सवाल और 15 में दो सवाल हम तुम लोग को अभी बता दिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 16 में। Y बराबर दिया गया है 7x³ plus 11, कह रहा है dy by dx अगर निकालोगे ना बच्चों 21x²। देखो क्वेश्चन है slope of tangent at x बराबर 2 is 21 into 2 square 84 होगा। Slope of tangent At x बराबर -2 is 21 minus 2 का स्क्वायर, फिर ऐसे 84, दोनों स्लोप बराबर आ गया, यानी दोनों टेंजेंट क्या होंगे, पैरेलल होंगे। इसलिए slope of tangent, sorry tangents at x बराबर 2 एंड एट x बराबर -2 are parallel, दोनों क्या होंगे बच्चों, पैरेलल होंगे। तो ध्यान से चीजों को समझा करो, मेहनत कर किया करो, बन जाएगा सवाल। क्वेश्चन नंबर 17 है, y बराबर xq एक कर्व है, मान लो यह एक कर्व है, ठीक, उस पर बहुत किसी एक पॉइंट पर टेंजेंट खींच दिया गया, तो टेंजेंट खींचा गया, मान लो यह पॉइंट अल्फा कॉमा बीटा है, ठीक है, इस पॉइंट पर टेंजेंट खींचा गया, टेंजेंट का स्लोप जो है वह पॉइंट के बी वाई कोऑर्डिनेट के बराबर है। क्वेश्चन कह रहा है कि स्लोप ऑफ टेंजेंट, पहले देखो ध्यान देना, पहले dy by dx पहले निकालो, 3x square आ गया। Slope of tangent at alpha comma beta, alpha comma beta कोई भी एक पॉइंट मान लीजिए, तो 3 अल्फा स्क्वायर होगा। ध्यान दोगे अगर तो alpha beta lies on curve, इसलिए बीटा बराबर अल्फा का क्यूब होगा। कोई पॉइंट किसी कर्व पर लाई कर रहा है, यानी वह पॉइंट के एक्स वाई कोऑर्डिनेट उस पॉइंट के एक्स वाई कोऑर्डिनेट उस कर्व को सेटिस्फाई करेगा। अब मेन चीज क्वेश्चन में देखो क्या दिया है, दिया है कि किसी भी पॉइंट पर टेंजेंट का जो स्लोप है वह उसके वाई कोऑर्डिनेट के बराबर है। तो टेंजेंट का स्लोप हम लोग लाए हैं 3 अल्फा स्क्वायर और वाई कोऑर्डिनेट क्या है, तो बीटा है। देखो क्वेश्चन बुक देखोगे, y बराबर x क्यूब एक कर्व है, ठीक, और टेंजेंट का स्लोप पॉइंट के y coordinate के बराबर है। मतलब एक पॉइंट मान लेना है अल्फा कॉमा बीटा, उस पॉइंट पे slope of tangent y coordinate के बराबर है। तो 3 अल्फा स्क्वायर अल्फा क्यू लिख दो बीटा के जगह पे, यहां से 3 alpha square minus alpha cube 0 हो गया, alpha cube common 3 minus alpha 0, alpha square common sorry, यहां से अल्फा 0 आ गया, यहां से अल्फा 3 आ गया। अल्फा 0 होगा तो बीटा भी 0 होगा और अल्फा 3 होगा तो बीटा 27 होगा। तो पॉइंट सी हमें निकालना था, तो जो रिक्वायर्ड पॉइंट्स हैं या तो 0 0 होगा या 3 27 होगा।
ठीक है बच्चों, यह भी एक अच्छा सवाल है, क्वेश्चन नंबर 17। इसको पढ़ोगे ध्यान से ना, तो दिया हुआ है कि slope of tangent, slope of tangent जैसी बोलता है ना, मन में dy by dx ला देना और y coordinate के बराबर है। तो एक कर्व है y बराबर x की, उस पर कोई भी एक पॉइंट ले लो अल्फा बीटा, उस पर जब टेंजेंट खींचोगे तो उसका स्लोप, अल्फा बीटा पे टेंजेंट का स्लोप 3 अल्फा स्क्वायर है, अब y coordinate है बीटा, तो बीटा के बराबर कर दिए। अब बीटा खुद अल्फा क्यू के बराबर है, उससे अल्फा बीटा निकाल दिए। थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, सीख जरूर जाओगे। ध्यान दो बच्चों, मेहनत करके ही हम लोग चैप्टर देखो एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन हम क्वेश्चन करा देते हैं। उसके अलावा तुम देखो हो गए इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग में, उसके अलावा 2 क्लास एक्स्ट्रा पढ़ाए तुम लोग को, जिससे तुम किसी भी हेल्प बुक में क्वेश्चन न फंसो, उसका हम प्रयास किए। ठीक है कि कोई भी बोर्ड स्तरीय बोर्ड लेवल का हेल्प बुक में तुम कहीं भी क्वेश्चन नहीं फंसोगे। ठीक है, इसलिए प्रैक्टिस करते रहो एनसीईआरटी बनाने के बाद। देखो क्वेश्चन नंबर 18 बहुत अच्छा सवाल है। Y बराबर 4x का क्यूब 2x के पावर 5। क्वेश्चन क्या है, find points at which tangent at which pass through origin। मतलब एक कर्व दिया है बच्चों, ध्यान समझो, कोई एक कर्व दिया है, उस कर्व पर कोई एक कर्व दिया है, उस कर्व पर किसी पॉइंट पर हम टेंजेंट खींचते हैं तो वह ओरिजिन से पास हो रहा है, तो यह पॉइंट निकालना है। देखो, let P alpha beta be required point on curve, point on curve, P alpha beta जो पॉइंट हमें निकालना है वह है, तो यह अल्फा बीटा कर्व को सेटिस्फाई करेगा। पॉइंट का x y coordinate alpha curve के एक्स वाई वेरिएबल्स को सेटिस्फाई करेगा, तो बीटा बराबर रहेगा 4 अल्फा का क्यूब 2 अल्फा के पावर 5। ठीक है, देखो बच्चों ध्यान दो, स्लोप ऑफ ओपी अगर हम निकालें ओपी, तो वह होगा beta minus 0 alpha minus 0, यानी बीटा बाई अल्फा हो जाएगा। दो दिए हुए पॉइंट का स्लोप निकालना बहुत इजी है बच्चों, y coordinate का डिफरेंस बटा x coordinate का डिफरेंस। कर्व मेरा क्या दिया है ध्यान दो, 4x का क्यूब माइनस 2x के पावर 5। टेंजेंट का स्लोप निकालना है हमें, टेंजेंट जब यूज हो गया तो टेंजेंट का इक्वेशन या टेंजेंट का स्लोप निकालना है तो dy by dx करेंगे, 12x square 10x के पावर 4। तो slope of tangent at alpha comma beta 12 अल्फा स्क्वायर माइनस 10 अल्फा के पावर 4। यह जो टेंजेंट है वही ओपी है। Since OP is tangent, OP he tangent है। कैसे जाने? क्योंकि P जो रिक्वायर्ड पॉइंट हम माने थे उस पॉइंट पे टेंजेंट खींचने से वह ओरिजिन से पास हो रहा है, यानी मेरा जो टेंजेंट है P पर वह O से गुजर रहा है, यानी OP ही मेरा टेंजेंट है। तो OP का जो स्लोप होगा और जो टेंजेंट का स्लोप होगा वह क्या होगा? बराबर होगा। इसलिए 12 अल्फा स्क्वायर 10 अल्फा के power 4 slope of OP beta by alpha के बराबर होगा। बहुत स्पेशल चीजें हैं बच्चों, ध्यान दो। तो यहां से आ जाएगा 12 अल्फा का क्यूब 10 अल्फा के पावर 5 और बीटा। तो 12 अल्फा का क्यूब 10 अल्फा के पावर 4, बीटा का वैल्यू 4 अल्फा का क्यूब 2 अल्फा के पावर 5। सॉरी, ये अल्फा मल्टीप्लाई किए थे ना, अल्फा के पावर 5 हो गया था। इसको इधर माइनस करो, 8 अल्फा का क्यूब 8 अल्फा के पावर 5, 8 कट गया, alpha cube minus alpha 5 बराबर 0, alpha cube common 1 1 minus alpha square 0, alpha cube 0 या 1 माइनस अल्फा स्क्वायर 0, यहां से अल्फा 0 और यहां से अल्फा 1 या -1। तो अल्फा 0 करोगे तो बीटा भी 0 आ जाएगा। यहां से अल्फा 1 करोगे तो बीटा 2 आ जाएगा, और अल्फा -1 करोगे तो -4 प्लस 2 यानी -2 आ जाएगा। तो रिक्वायर्ड पॉइंट्स जो मेरे मिले, रिक्वायर्ड पॉइंट जो हुए 0 0 1 2 -1 -2। ध्यान दो बच्चों क्वेश्चन को, एक कर्व दिया हुआ है मेरा, उस कर्व पर कोई एक पॉइंट मान लो, अल्फा बीटा मान लिए। अब उस पॉइंट पर एक टेंजेंट खींचो, वो ओरिजिन से पास करेगा, यानी ओपी ही टेंजेंट है, यानी ओपी का जो स्लोप होगा वही टेंजेंट का स्लोप होगा। तो ओपी का स्लोप निकाल कर बैठ गया है पहले ही बीटा बाई अल्फा, और यहाँ पे टेंजेंट का स्लोप निकालने के लिए dy by dx लगा दिए हैं। तो dy by dx जो निकाले और ओपी जो का जो स्लोप निकाले बराबर कर दिए, बराबर करने के बाद सोल्व किए, अल्फा बीटा निकल गया। अल्फा निकलता है, अल्फा का वैल्यू इसमें पुट करते जाते हैं, बीटा निकल जाता है। ठीक है बच्चों, तो आज के क्लास में हम तुम लोग को बताएं एनसीईआरटी 18 तक तुम्हें बना लेना है, 1 से 18 तक। अगला क्लास में यह चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, फिर इससे आगे के क्वेश्चन हम तुम लोग को सिखाएंगे। तब तक के लिए बच्चों मेहनत करते रहो, खूब मेहनत करो, चीजों को सीखो, बार बार रिपीट करो, मेहनत करो, प्रैक्टिस करते रहो, सब कुछ तो तुम्हें ही करना है ना। मेहनत करते रहो, सीख जाओगे, आगे बढ़ जाओगे। मिलते हैं अगले क्लास में।